असलामलेकुम डियर पेरेंट्स एंड स्टूरेंट्स ओपन यूर मैथ बुक्स पेज नमबर 15 लुक आट इस एक्सपेंड़ फॉर्म देखें और उसके बाद हमने इनको नमबर्स में लिखना है ठीक है पहले हमें नमबर्स गिवन थे और हमने एक्सपेंड़ फॉर्म लिख 10 का 1 और 6 इस थीक है इसी तरह नेक्स्ट हमारे पस क्या है 8000 प्लस 000 प्लस 70 प्लस 2 तो 8000 का मैंने 8 लिख है 0 फिर 7 फिर 2 ठीक है इसी तरह आप लोगोंने इसको कंप्लीट करने अब नीचे क्या एक्सपेंड़ नीचे जो है वह सेम इसी तरह है लेकिन थोड़ी से जादा ह हो गई है वैल्यों हमारे पस बढ़ गई है ठीक है 70,000 का मैंने 7 लिख है 9,000 का 9,200 का 2,60 का 6 और 1 का 1 लिख है ठीक है यह आपके आगे नंबर में अब नीचे क्या हमें गिवन है प्रीडिसेसर एंड सक्सेसर ठीक है राइट नंबर्स दैट कम्स बिफोर का मतलब होता है प तो बिफोर में हमने क्या कि यह एक नंबर पीछे लिखना था तो यहां पे जिस तरह हमारे पर 5648, लास्ट टू डिजिट्स आपने देखने 48 से पिछला नंबर क्या होता है 47 तो यहां पे क्या आगया 5647 ठीक है नेक्स्ट के है 3,275, 3,275 तो 75 से पिछला नमबर क्या होता है 74 तो यहां पर मैंने क्या लिख दिया 74 इसी तरह नीचे वाला है 63,671, 71 से पीछे लास्ट टू डिजिट्स आपने देखने है 71 से पीछे क्या आता है 70 तो यहां मैंने लिख दिया 70 ठीक है नेक्स्ट हमारे पास किया आफ्टर का मतलब होता है हमने एक नमबर बाद बादा लिखने तो इसमें भी हम लास्ट टू टिजिट्स देखेंगे और उसके बाद हम लिखेंगे यहां पर 5,487 तो यहां पर क्या गया 5,488 नेक्स्ट के हमारे पास 81,027 तो यहां मैंने लिख द में लिखना है हमने बीच वाला नमबर तो 40 अब जिसरह यहां पर था 8,320 तो 8,321 आ गया आगे के 22 नेक्स्ट के हमारे पास 4,306 था 307 308 आ गया हमारे पास ठीक है हमने लास्ट डिजिट देखने इसमें भी यहां पर 61,999 ठीक है इसमें जब हम इससे एक नमबर आगे ठीक है तो यह आप लोगों ने इस तरह से अपने बुक्स के उपर करना है यह काम